एच जे न्यूज की रिपोर्ट ज्याजा जानकरी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजीए फिल्म मेकर एसस राजा मौली की फिल्म बाहु बली दो ने करीब 1600 करोड की कमाई कर ली है बाहु बली दो अब तक ही सबसे ज्यादा कमाई करने वाली पहली भारतिय फिल्म बन गई है फिल्म की सफलता के पीछे प्रभास का बहुत बड़ा योगदान है जबसे ये प्रोजेक्ट शुरू हुआ था उसके बाद प्रभास ने एक भी प्रोजेक्ट हाथ में नहीं लिया सिर्फ बाहु बली पर ही फोकस किया इसके चलते उनके पास पैसों के भी कमी हो गई थी लेकिन प्रभास ने अपने करियर के 5 साल सिर्फ बाहुबली को ही दे दिये हाल ही में फिल्म को लेकर प्रभास का एक बड़ा बयान सामने आया है उन्होंने कहा मैं इतना अच्छा काम कर सकता हूँ ये मैं भी नहीं जानता था लेकिन इस राजा मौली को मुझ पर पूरा भरोसा था बाहुबली का किरदार निभाना मेरे लिए सम्मान की बात थी प्रभास ने आगे कहा 5 साल क्या मैं बाहुबली के लिए 7 साल भी देने को तयार था मैं बहुत भाग्यशाली हूँ की, मुझे बाहुबली का रोल मिला प्रभास ने ये बातें आए एनस से बात करने के दोरान कही जब बाहुबली बनना शुरू हुई थी तो हर किसी पर बहुत प्रेशर था फिल्म पर हर किसी ने मेहनत की जिसका फलब मिल रहा है अपनी तैयारी को लेकर प्रभास ने कहा बाहुबली बनने के लिए मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ी मेरा पूरा लाइप स्टाइल ही बदल गया था स्ट्रिक रोटीन पॉलो करना पड़ता था प्रभास ने फिल्म में पिता और बेटे दोनों का रोल ने भाया है